नमस्ते, अभिवादन आपका InnocentInvestor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर बीपीसीएल की बात करेंगे। काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज इस पे आई हुई हैं कि स्टॉक गिरा क्यों, स्टॉक गिरा क्यों जब इतना बड़ा इन्होंने dividend अनाउंस किया तो कैसे गिर कैसे गया ये स्टॉक। तो मैं वही आपको समझाने आया हूँ। I hope कि आप इत्मीनान से वीडियो देखोगे और समय दोगे अपना, जिससे कि आपको कन्फ्यूजन ना रहे। बहुत ध्यान से देखिएगा वीडियो को, लाइक कर लेंगे तो अच्छा लगेगा मुझे। अगर आप नीचे वॉल्यूम देखो तो भयंकर तरीके से वॉल्यूम बढ़ा है। रिजल्ट के बाद अक्सर स्टॉक्स में वॉल्यूम बढ़ जाता है, ये एक नॉर्मल सिचुएशन होती है मार्केट में। प्लस एक्सपायरी भी थी, प्लस इन्होंने एक तगड़ा dividend भी अनाउंस किया, तो वॉल्यूम तो बढ़ना तय था। ठीक, अब स्टॉक गिरा क्यों? अगर यहाँ पर हाँ, इतना पॉजिटिव मोमेंटम आ, आने की उम्मीद थी सबको, तो स्टॉक गिर कैसे गया? अट्ठावन रुपये का dividend प्लस एक लाख करोड़ का रेवेन्यू, ठीक है, एक लाख करोड़ का रेवेन्यू, रिजल्ट बहुत धमाकेदार, प्राइवेटाइजेशन की news, market all time highs पे, कुछ इसके अगेंस्ट था नहीं स्टॉक के। एक ही चीज़ अगेंस्ट थी, कौन? बड़ा प्लेयर। बड़ा प्लेयर छोटी मछलियों को खाना चाहता था और उसने कैसे ये जाल बिछाया था मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आपको याद हो तो जब यहाँ पर इसका प्राइस था तो यहाँ पर खूब टीवी वाले आपको बता रहे थे स्टॉक खरीदो, बहुत बड़ा dividend आएगा, ऐसा होगा वैसा होगा। उसके बाद जब स्टॉक गिर गया तो सब शांत हो गए और मैं चुपके से नहीं आपको खुल्लम खुल्ला आकर वीडियो बनाकर भी दिया था कि ये स्टॉक अब खरीद लो, अब है हमारे लिए रिस्क रिवार्ड रेशियो फेवरेबल। जाकर देख लीजिएगा, वीडियो दूसरे चैनल पे अपलोडेड है। वहाँ पर मैंने आपको कहा था ये स्टॉक खरीदिए, और वहाँ पर मैंने खरीदवाने से पहले एक बात ये भी कही थी कि जो बड़ा dividend है, क्योंकि कंपनी के पास प्रॉफिट आया है, कंपनी ग्रोथ पे फोकस कर नहीं सकती, नए प्लान्स अपने खोल नहीं सकती, नई जगह पे पैसे लगा नहीं सकती, तो ऑफकोर्स सी बात है शेयर होल्डर्स को देना पड़ेगा पैसा। और सबसे बड़ी शेयर होल्डर भारत सरकार, भारत सरकार तो कह रही है हम तो गरीब हो गए, हमें पैसा दे दो। ठीक है, ये दिल पे ना ले लें कुछ लोग सरकार के आ, मानने वाले, बाकी सरकार कभी चाहेगी उसको पैसा ना मिले, सरकार तो dividend मांगती ही रहती है अपनी कंपनियों से, ऑफकोर्स सी बात है। तो बीपीसीएल को dividend तो देना ही था। अब बड़ा प्रॉफिट इनकी जेब में आया था, क्या करके आपको पता है, मैंने बताई भी हुई है ये बात कि इन्होंने अपने बिजनेसेस को सेल किया था, वहां से इनको मोटी रकम आई थी। उस मोटी रकम को जब हम हर शेयर के ऊपर कैलकुलेट कर रहे थे, पचास रुपए से ज़्यादा आ रहा था वो। ठीक है, ये चीज़ मैंने आपको कैलकुलेट करके भी बताई हुई है, वीडियो अवेलेबल है, बहुत से लोगों ने इस पर कैलकुलेशन की थी। जब पचास रुपये आ रहा है हर शेयर के पीछे, तो ऑफकोर्स सी बात है या तो कंपनी इसको dividend के रूप में देगी, स्पेशल dividend, इंटरिम dividend कुछ भी करके देती, या फिर ग्रोथ पे फोकस करे। ग्रोथ पे फोकस कर नहीं सकती ऐसी कंपनियां, तो उन्हें dividend देना था, चाहे इस क्वार्टर में देते चाहे अगले क्वार्टर में। और यहां पर आपके पास बेहतरीन मौका था स्टॉक को खरीदने का, आप मानिए न, या न, या ना मानिए, इससे बेस्ट मौका आपके लिए हो नहीं सकता था स्टॉक को खरीदने का। और यहां से यहां तक का मोमेंटम अगर आप देखोगे, चार सौ वाला स्टॉक अगर चार सौ अस्सी आ जाता है, चार सौ वाला स्टॉक अगर चार सौ अस्सी आ जाता है, बीस परसेंट का मोमेंटम होता है। अब मैं असली खेल आपको दिखाता हूं। बीस परसेंट का मोमेंटम आ चुका है पॉजिटिव साइड। आप लोग यहां पर लिए, यहीं पर आकर अटके, आ, मतलब वही होता है कि आसमान से गिरे खजूर पे आके अटके वाला हाल है। अब यहाँ पर कल पॉजिटिव मोमेंटम के लगभग पूरे आसार हैं। क्यों पूरे आसार हैं? क्योंकि बड़ा प्लेयर आप सबको फंसाया, खासकर एफएनओ में। आप देखोगे मई फ्यूचर्स में गजब, मतलब गजब का वॉल्यूम हुआ है और जून फ्यूचर्स में भी कमाल का वॉल्यूम हुआ है बीपीसीएल में। और ये सब चीज़ें देख करके दिल पसीज सा जाता है कि बड़ा प्लेयर हम आपको सबको परेशान करके रख देता है। अगर आप पाँच मिनट की कैंडल पे आओगे तो आपको एज सच एक चीज़ दिखाई देगी कि स्टॉक में एक बड़ी गिरावट ऊपर के लेवल से आई है, बड़ी पहली कैंडल ही रेड बन गई, यानी कि सबको पहले बेचना ही है। जी नहीं, पहले बेचना नहीं था किसी को। मैं आपको दिखाऊंगा, आप दंग रह जाओगे। एक मिनट पहले बड़ा प्लेयर इंतजार करता है कि चलो भैया आने दो, हमारी छोटी छोटी मछलियों को आने दो। वो टीवी वाले उनको बोले हैं खरीदने को, बड़े बड़े एक्सपर्ट्स उनको बोले हैं खरीदने को। और देख लीजिए पहली कैंडल पे वॉल्यूम देख रहे हैं, ग्रीन कैंडल का वॉल्यूम कितना भयंकर। और ये ग्रीन कैंडल भी देख लीजिए, यहाँ पर कौन खरीद रहा है। एक तो इतना बड़ा गैप अप क्यों हुआ, एमओ लगा दिए रिटेल इन्वेस्टर, भाई साहब अरे लगाओ लगाओ, एकदम मौज लूटी है। अट्ठावन रुपए ऐसे लग रहा है डायरेक्ट जेब में आएंगे, एकदम डेट तक तो आई नहीं लेकिन सबको लूट लेने हैं मजे। करंट मार्केट प्राइस चार सौ सत्तर के आसपास मैं खरीदारी की सलाह आपको दिया था, लेकिन इतने ऊपर मैं तो साफ मना करता, मैं तो खुद प्रॉफिट बुक करके निकल के भाग लेता। अच्छा हुआ मैं <laughs> प्रॉफिट बुक नहीं किया, नीचे के लेवल पे अगर मिलता है मैं क्वांटिटी ऐड करने के बारे में सोच सकता हूँ। बाकी मैंने आपको सही समय पे सलाह दी थी या नहीं वो आप बताइएगा। अब यहाँ पर पहली कैंडल आप देख रहे हैं, वॉल्यूम देख रहे हैं, वॉल्यूम ये वाली ग्रीन है, ये यहाँ पर देख लीजिए। मतलब बड़ा प्लेयर इंतजार करता है कि मछलियाँ आएँ, और क्यों इंतजार करता है वो भी बताऊंगा। देख लीजिए पहली कैंडल में वो हाथ तक नहीं लगाया स्टॉक को, आप लोगों ने खूब खरीदारी की, लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग की, सब कुछ। अब उसके बाद उसको डिविडेंड से मतलब है नहीं, फिर से कह रहा हूं उसको डिविडेंड से मतलब है नहीं बड़े प्लेयर को। क्यों नहीं मतलब है? क्योंकि अगर आपने एक्स डिविडेंड के बारे में सुना हो तो आपको पता होगा क्या चीज़ें होती हैं यहाँ पर। एक्स डिविडेंड का मतलब अगर सौ पे स्टॉक चल रहा है, दस रुपये का डिविडेंड दिया, तो जिस दिन एक्स डिविडेंड होगा स्टॉक उस दिन नब्बे रुपये का हो जाएगा ऑटोमेटिकली, क्योंकि एफ एन ओ में पहली चीज़ तो कॉन्ट्रैक्ट रहते हैं तो वहाँ पर तो होना ये मस्ट है। दूसरी चीज़ नॉर्मल बेसिस पे भी अगर आप डिमांड एंड सप्लाई का रूल जानते हो तो आपको एक बात पता होगी कि आज मैं सौ रुपये में आपको कोई सामान दे रहा हूं, उसके साथ एक दस रुपए का सामान फ्री दे रहा हूं डिविडेंड के रूप में। कल को जब मेरी दुकान पे आओगे वही सामान आप लेने, तो आप बोलोगे भैया कल तो आप ये साबुन फ्री दे रहे थे इस तौलिया के साथ, मान लेता हूं कि ये आप तौलिया सौ रुपये खरीदने आए थे, दस रुपये का साबुन मैं फ्री दे रहा था। आप आकर कहोगे भैया कल तो आप जो है यही सामान जो है सौ रुपये का दे रहे थे प्लस दस रुपये का साबुन फ्री दे रहे थे, आज हमको यही सामान नब्बे में दे दो। चलो कोई बात नहीं, आप हमको इक्यानवे में दे दो, एक रुपये आपका ही सही, लेकिन दस रुपये का आप ये सामान हमको नहीं दे रहे हो, इक्यानवे में दो। ये नॉर्मल डिमांड एंड सप्लाई पे काम करता है या नहीं? वही चीज़ होगी जब आपको कंपनी की डेट आएगी और डिविडेंड अनाउंस किया जाएगा, जिस दिन खरीदने पे आपको डिविडेंड मिलेगा उसके अगले दिन जिस दिन खरीदने पे डिविडेंड नहीं मिलेगा, उन दोनों के बीच में अट्ठावन रुपये तुरंत माइनस हो जाएंगे, क्योंकि डिमांड ही अट्ठावन रुपये नीचे आएगी। और ये जनरली रूल होता है कि एक्स डिविडेंड के डेट के दिन स्टॉक क्या करता है, क्रैश कर जाता है उतना ही जितना उन्होंने डिविडेंड दिया होता है। तो बड़ा प्लेयर जानता है ये चीज़, हम आप भी जानते हैं।
और बड़े प्लेयर को इस चीज़ से दिक्कत इसलिए है क्योंकि उसको अपने टैक्स स्लैब के हिसाब से देना पड़ेगा क्या टैक्स। अगर वो 30% के टैक्स स्लैब में है तो एच एन आई जितने भी हैं उनको 30% टैक्स देना पड़ता है। अब सोचिए 30% टैक्स का मतलब क्या है, 60 रुपये पे 30% का टैक्स का मतलब है कि 18 रुपये वो टैक्स के रूप में देंगे। तो उन्हें पता है कि डिविडेंड लेने से अच्छा है स्टॉक में सही जगह एग्जिट करो। अब एक बात सोचिए, 490 का लेवल है जहां पर वो एग्जिट किया है, अब 470 के लेवल पे वो बाइंग कर लेगा तो उसे तकलीफ क्या है, 20 रुपए उसको डायरेक्ट मिल गए, समझिए उसको अब अपना टैक्स बचाने का मौका मिल गया। वो तो चाहेगा ना, और वो जानता है, वो नाप लेता है औकात कितने लोग आ रहे हैं खरीदारी करने, चलो बिकवा देते हैं। और सब मिली भगत होती है, मुझे नहीं पता क्या होता है, लेकिन ये सब चीज़ें देख करके दिल रूठ जाता है। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि स्मार्ट डिसीजन आप बाजार में लेना सीखो। अरे ऐसे टीवी वालों के चक्कर में, निठल्लों के चक्कर में पड़ोगे तो पैसा जलेगा। सही समय पे स्टॉक खरीदना सीखो, हर स्टॉक आपको मौका देता है। तो ये चीज़ें आपके साथ हो गई आज कांड के रूप में। मैंने ये चीज़ एक मिनट की वीडियो में बताई, कुछ लोग नाराज़ हो गए, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई आपके लिए स्पेशली समझाने के लिए। चाहे एफएंडो डेटा बन के आ रहा हो, वहाँ पर भी शुरुआत में नेगेटिविटी आई है, बाद में जब वॉल्यूम बढ़ा है वो चीज़ काफ़ी पॉजिटिव संकेत दे रहा है। कल स्टॉक जो है वो बढ़िया आपको प्रॉफिट करके दिखाएगा और बढ़िया मोमेंटम वो पॉजिटिव साइड दे सकता है, चाहे कल दे चाहे कल के बाद दे, लेकिन देगा जरूर, क्योंकि नीचे के लेवल पे बायर्स जो है वो अवेलेबल हैं और विथ हैवी वॉल्यूम भी ये चीज़ें हो सकती हैं आने वाले समय में। लॉन्ग टर्म में स्टॉक के लिए कुछ भी नेगेटिव है नहीं। अट्ठावन रुपये के डिविडेंड के चक्कर में पढ़कर ये स्टॉक में अपना पैसा मत जलाइए ऐसे लेवल्स पे, खास करके जहां पर आपको बड़ा प्लेयर फंसा सकता है, खासकर 470 की क्लोजिंग, उसके ऊपर 20 रुपए ऊपर स्टॉक खुलता है, वहां पर आप बाई करने जाओगे तो हाथ जलाओगे। अब कल को ये 10-15 रुपये पॉजिटिव भी जाएगा तो आपको कोई फ़ायदा है नहीं, क्योंकि आप तो और ऊपर लेकर महारथी बनकर बैठे हो। तो ये सब चीज़ें करना अपने साथ बंद कीजिए, तभी आप लॉन्ग रन में प्रॉफिटेबल हो पाओगे। अब आपके लिए कुछ सलाह मैं दिए जाता हूँ, क्या इस स्टॉक को 470 पे खरीदना बुरा है? जी नहीं। अगर आपका टाइम होराइजन 6 से 12 महीने का है तो 470 पे आप ये स्टॉक अभी भी खरीद सकते हो, लेकिन तब होगा जब आप नॉर्मल सा रिटर्न चाहते हो। क्या डिविडेंड के लिए इस स्टॉक में अंधा चुक्की खेल जाना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं खेलना चाहिए, अंधा चुक्की नहीं। डिविडेंड के लिए भी स्मार्ट डिसीजन लेना चाहिए। आपको याद हो जब यहाँ पर जहाँ जब ये स्टॉक में एक मिनट वन डे की कैंडल लगाता हूँ, जब स्टॉक पिछली बार 480 के लेवल पे था, मैंने वहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी थी, जाकर वीडियो देखिएगा, और आपको ये भी बताया था टीवी वाले आपको फंसा देंगे, और वही हुआ, स्टॉक गिरा और गिरने के बाद हमको मौका मिला, यहाँ पर भी आपको वीडियो भी दी, प्लस अपने होली पोर्टफोलियो में, प्लस बहुत बार बार मैंने ये बात कही BPCL एक ऐसा स्टॉक है जो यहाँ के लेवल पे लेना चाहिए यहाँ पर, और 20% की वैल्यू अगर आपको नहीं पता तो मतलब आप बहुत बड़ी चीज़ मिस कर रहे हो इस बाजार में, आज नहीं तो कल बड़ी चोट खाओगे इस बाजार से। समझ में आ गई होगी I hope बातें आपको। तो डिविडेंड अगर मिलता है तो क्या किसी कंपनी का स्टॉक उसके चक्कर में नहीं लेना चाहिए? देखो, सिर्फ डिविडेंड के लिए घुस जाना वो गलत चीज़ होती है, लेकिन डिविडेंड आप खा करके स्टॉक को समय दे सकते हो, तब आपको जो यहाँ पर अट्ठावन रुपये का क्रैश आएगा उसमें भी रिकवरी देखने को मिलेगी, क्योंकि कंपनी प्राइवेट होने जा रही है, सरकार ये काम कर रही है। प्लस इतनी बेहतरीन कंपनी है, आप सोच भी नहीं सकते हो, इतना बड़ा रेवेन्यू ये जनरेट करते हैं, तो लॉन्ग रन के लिए रखने में कोई तकलीफ है नहीं। मतलब कि हर चीज़ कंपनी के लिए अच्छी है, बस बड़ा प्लेयर वहाँ पर एक्टिव ना हो, क्योंकि वो हम आप सबको पहचानता है कि हम आप सब कर क्या करते हैं, टीवी वालों के कहने पे हम क्या रिएक्शन देते हैं। तो ऐसे रिएक्शन देने से बचें और कोई सवाल सुझाव हो तो वो आप पूछ सकते हो। एफ एंड ओ डेटा अभी के हिसाब से पॉजिटिव सिनारियो ही बन रहा है, रोल ओवर्स ठीक हुए हैं, बढ़िया हुए हैं, मुझे पॉजिटिविटी दिखाई देती है स्टॉक में आने वाले हफ्ते दस दिनों में। तो अगर आप ऊपर के लेवल पे कहीं फंसे हो, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपको यहाँ पर एग्जिट मिले। अगर वो नहीं मिल पाता है तो बेस्ट एवरेज करने का रेट पहला तो चार सौ सत्तर के आसपास मैं खरीदारी रिकमेंड कर सकता हूँ, कोई दिक्कत है नहीं यहाँ पर स्टॉक को खरीदने में, क्योंकि परसेंटेज टर्म्स में रिटर्न बहुत बेहतरीन है। और दूसरा, अगर आपको लेवल चाहिए ही चाहिए तो चार सौ चालीस आने दीजिएगा, चार सौ चालीस वोल्ट का करंट लगता है तो वहाँ पर आप अपने आप को करंट लगवा लीजिएगा, वहाँ पर क्वांटिटी ऐड कीजिएगा। उसके बीच में आपको कोई ट्रेड डिसीजन नहीं लेना है। बाकी आपका रेट आए प्रॉफिट बुक करके निकल जाओ, या फिर dividend के लिए बने रहना चाहते हो तो बने रहो। डेट आएगी, समय लगेगा, सारी चीज़ें प्रोसेस होने में टाइम लेती हैं। और याद रखिएगा, जो भी dividend आपको मिलेगा वो एक रिकॉर्ड डेट आएगी, उस डेट पे स्टॉक आपके पास होना चाहिए टी प्लस टू डे के सेटलमेंट में। कोई सवाल सुझाव हो तो ईमेल पे पूछिएगा। और हाँ, जो भी आपको dividend मिलेगा उस पर टैक्स कौन सा लगेगा भाई, जिस टैक्स स्लैब में आप आते हो, जैसे कि मैं अगर दो परसेंट, दो परसेंट तो है नहीं, पाँच दस, या फिर जो हाईएस्ट लेवल है कौन सा, तीस परसेंट, अगर आप उसमें आते हो तब तो आपको नहीं लेना चाहिए dividend. बाकी मजाक की बात है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। मिलेंगे फिर से, नमस्कार।